हाँ भानु प्रताप जी, आपने बताया कि मनुस्मृति के बारे में बात करी। मनुस्मृति अगर देश में लागू हो जाती है और क्यों नहीं होनी चाहिए मनुस्मृति लागू, वो भी बताएँ, और हो जाती है तो क्या फायदे और नुकसान होंगे वो भी बताएँ।
मनुस्मृति लागू होगी तो इस देश का जो शूद्र वर्ग है, पढ़ ले, जो शूद्र वर्ग है उसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अदर बैकवर्ड क्लासेस यानी अन्य पिछड़ा वर्ग, ये सारा का सारा शूद्र समाज है। ये पूरा का पूरा शूद्र समाज अगर मनुस्मृति लागू होती है तो उस पर मनुस्मृति के सिद्धांत, उसके नियम लागू होंगे। और मनुस्मृति का सिद्धांत कहता है कि शूद्र समाज का कोई व्यक्ति अगर वेद के किसी भी शब्द का उच्चारण करता है तो उसकी जीभ काट लेनी चाहिए। दूसरा, अगर उसके कान में वेद का कोई शब्द पड़ जाता है तो उसके कान में पिघला हुआ शीशा या लाख भर देना चाहिए। अगर मनुस्मृति लागू हो जाएगी तो देश में शूद्र समाज का व्यक्ति किसी ब्राह्मण को अगर अपशब्द कहता है तो उसकी सजा सजाए मौत है। और अगर ब्राह्मण किसी को कोई गाली देता है तो उसकी कोई वो नहीं है। यहां तक कि शूद्र को अगर मार भी देता है तो उसको इतनी ही सजा है जितनी एक कुत्ते को मारने पर सजा होती है। यह मनुस्मृति में लिखा हुआ है, जो नहीं जानते हैं वो पढ़ें इस बात को। और रही महिलाएं, इस देश की आधी आबादी यानी हमारी बहनें, बेटियां, माताएं, वो जो महिला है, शक्ति है, वो इस देश में गुलाम बनकर रह जाएगी। ना उन्हें शिक्षा मिलेगी, ठीक इसी तरह से ना शूद्रों को शिक्षा मिलेगी, यानी एससी एसटी बैकवर्ड को इनको पढ़ने का कोई अधिकार नहीं होगा। इन्हें केवल ब्राह्मणों की, क्षत्रियों की, वैश्यों की, इन तीन वर्णों की सेवा करने का अधिकार होगा। और वो इस सेवा के माध्यम से अगर कुछ कमाता भी है या अलग से कुछ कमाता भी है तो उस संपत्ति पर उसका अधिकार नहीं होगा, ना उसे पढ़ने का अधिकार होगा, ना घर में ढंग से इज्जत से रहने का अधिकार होगा। उसी बहन बेटी की इज्जत आबरू सुरक्षित नहीं होगी और जो मन में आएगा ये वो काम करेंगे। तो इस देश की जो आधी आबादी महिलाओं की, उसके साथ भी यही होगा। ना उसे तलाक देने का अधिकार होगा, ना ही उसे संपत्ति में अधिकार होगा, ना ही उसे पढ़ने का अधिकार होगा, ना ही राजनीतिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में आगे आने का अधिकार होगा। और वही तेरह तेरह चौदह चौदह साल की हमारी मासूम बच्चियां, उनको यही ब्राह्मण जो वादी व्यवस्था है मनुस्मृति की, मंदिरों में देवदासी बना के उनके साथ दुष्कर्म करेंगे और कोई कुछ नहीं कहेगा क्योंकि मनुस्मृति लागू है। ये बड़े घातक परिणाम हैं, जिसको नहीं समझ वो जाके पढ़े। और मैं इसके लिए एक किताब बताता हूं जिसको समझ में आ जाएगी, जिसमें सारी चीजें हैं। जयशंकर जयशंकर प्रसाद मिश्र की लगभग 800 पेज की भारतीय प्राचीन भारतीय संस्कृति नाम से एक किताब है जो बिहार हिंदी ग्रंथ अकादमी की है, उसे पढ़ें, सब कुछ उसमें मिलेगा, पूरे उदाहरण सहित दिया है। इसलिए किसी भी हालत में यह एजेंडा लागू नहीं होने देना चाहिए इस देश के हर व्यक्ति को।
जी, हमारे चैनल से आपने बात करी, इसके लिए धन्यवाद भानु जी।
शुक्रिया।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।